देख लो चौपाल, देख लो चौपाल रे सब बड़ा बडेरा, सब बड़ा बडेरा आओ जी, सब लोग लुगाया आओ जी, टाबरिया ने संग ल्याओ जी।
देख लो चौपाल, देख लो चौपाल रे सब बड़ा बडेरा, रे सब बड़ा बडेरा आवो जी, सब लोग लुगाया आवो जी, टाबरिया ने संग ल्याओ जी।
चौपाल देखवाला सगला ग्रामीण भाई बहना ने राम राम सा, खमा गणी सा। भाई बहना जी चौपाल रे माई आपा रोजीना नवा नवा विषय ले रहता है करा और सावटी जानकारी हासिल करा। उन्हीं प्रकार आज भी अपनी चौपाल रे माई आपा एक न्यारो निर्वाड़ो और एक नवादू विषय ले रहता है करस्या और खासा महत्व जानकारी हासिल करस्या। आज आप बात करस्या योग और yogik kriyaen में ग्रामीण के गांव का जीवन का महिमा को कितो महत्व है। और भाई बहना योग आपा कोई भी चीज से जुड़ आत्मा मन प्राण सबने एक जगह घनीभूत कर और पचे करा तो अपनो शरीर स्वस्थ रहसी, आपने मांदगी नहीं आवे, आपा ताजा रहस्या, हर काम में आपा अपनी क्षमताओं ने कई गुना बढ़ा भी कमाइन लगास्या तो निश्चित रूप से अपनो जीवन खुशहाल बनसी। तो आज ई योग पर आप चर्चा करते हैं। अपनो आज को विषय है ग्रामीण क्षेत्र और yogik kriyaen जी की जानकारी लेकर अपने विषय पधारी है योगाचार्य रश्मि शर्मा साहब।
नमस्कार,
आदरणीय आपको चौपाल स्टूडियो में घणो घणो स्वागत है सर।
धन्यवाद सर।
आज अपन ग्रामीण परिदृश्य के मायने योग की बात करते हैं, तो आप सबसे पहले तो आप बताओ कि गांव का जीवन के मायने योग को कितना महत्व है।
देखिए, योग का महत्व तो जीवन में ही है, ग्रामीण हो चाहे शहरी। और अब बेसिकली बात करें अपन की ग्रामीण जीवन में कैसे इसका महत्व है, तो हम जब खेती करते हैं या कुछ कर रहे होते हैं तो भी हम साथ में योग को लेकर चल रहे होते हैं। एक आदमी हल चलाता है, हल चलाते हुए जैसे ही उसको हाथ उठाते हुए हल चलाता है, श्वास भरता है और हा की आवाज़ करते हुए और फावड़े को नीचे या हल को नीचे मारता है, तो वो उसके लिए योग है। और वो उसको कितने देर तक, कितने घंटों तक करता है, सजगता पूर्वक एक ही तरफ ध्यान लगाकर अपना जुड़ाव अपने काम से कर लेता है, और यह योग है।
योग को मतलब ही जोड़ है, काम के साथ तन्मयता और तो भी को परिणाम है जो सकारात्मक आसी, मीठो फल भी को मिलसी।
बिल्कुल बिल्कुल, तन्मयता के साथ, सकारात्मक से, बिल्कुल बिल्कुल,
तो योग आप बहुत अच्छी बात बताई कि योग ना केवल ग्रामीण जीवन में बल्कि जीवन में महत्व है, चाहे वो शहरी है, चाहे वो पाश्चात्य है, चाहे भारतीय है, जीवन में योग को खासा महत्व है।
हाँ बिल्कुल।
एक बात आप सुना कि कई बार योग करता भी या योगाचार्य है जिसका मुक्ति ने प्राप्त किया, मोक्ष प्राप्त किया, ईश्वर को साक्षात्कार करियो है। कई देखा कि योग करता करता आदमी जो आपका रोग है बाने भी हरा दिया। तो योग, आध्यात्म और विज्ञान आ तीनों का आपस में कहीं संबंध है?
हाँ। देखिए ऐसा है, देखा जाए तो योग यानी जोड़ना, तो ये तो एक बड़ा सब्जेक्ट हो गया। और अगर आप देखें तो योग जोड़ना है तो आध्यात्म और विज्ञान ये सब इनसे जुड़े हुए हैं। दोनों योग, आध्यात्म, विज्ञान तीनों सो स्रोत हैं ज्ञान के। ज्ञान को जानना, जिज्ञासा। विज्ञान भौतिक जगत को है ना जिज्ञासित रहता है, उसको ढूंढने के लिए, उसके, उसके बारे में जानने के लिए उत्सुक रहता है। और आध्यात्म भीतर, अपने भीतर उत्सुकता रहती है कि हमारे भीतर क्या चल रहा है, हमारे अंदर क्या है, अपने आप को स्वयं को जानने के लिए चलता रहता है। है ज्ञान, और धीरे धीरे इस ज्ञान जैसे जैसे बढ़ता चला जाता है, विज्ञान और योग और आध्यात्म एक होते चले जाते हैं। बस अब तकनीकें अलग अलग हैं। जैसे विज्ञान में कुछ तकनीकें हैं जिसकी वजह से वो मतलब भौतिक चीज़ों को काम में लेता है किसी चीज़ को जानने के लिए, जबकि योग और अध्यात्म किसी भौतिक चीज़ों की ज़रूरत नहीं, उसे अभौतिक सीधे अपने भीतर झांकने का प्रयास करता है और धीरे धीरे करते करते वो अंदर अपने आप को जानने लग जाता है। विज्ञान आज अभी हम देखें लेटे हुए हैं आकाश में आराम से, रात हो रही है, अपन तारों को देख रहे होते हैं। अब तारे देखते हैं खुली आंखों से, गिनने चालू करते हैं। बचपन में ऐसे ही करते थे, खुली आकाश में बैठे हैं, आंगन में, गांव में ऊपर लेटे हुए हैं और ऊपर देख रहे हैं, दो हजार, तीन हजार, उसके बाद में खत्म। धीरे धीरे विज्ञान अब यहाँ अपनी तकनीक लेकर आया। उसने सोचा ये दो हजार तीन हजार ही है क्या, उसने दूरबीन बनाई तो पचास हजार साठ हजार हो गए। उसको फिर भी चैन नहीं पड़ा, उसने टेलीस्कोप बना दिया। अब खरबों तारे आकाश में, उसी आकाश में जिसमें कि हम बैठ के लेट कर देख रहे थे, तो फिर भी रहस्यमय है। आज की तारीख में भी विज्ञान खोज नहीं पाया है। इतनी जिज्ञासा, इतनी जानकारी आज भी अपरिचित है। और तो ये विज्ञान ने अपने हिसाब से आगे बढ़ता चला गया, ज्ञान प्राप्ति करता चला गया और अभी आगे और चल रहा है। योग भी धीरे धीरे अपने भीतर चलता जाता है, अभौतिक रूप से अपने भीतर खोजता चला जाता है, तरीके अलग अलग लेता है। दोनों का काम सत्य की खोज है। दोनों जानना चाहते हैं अपने अस्तित्व को। विज्ञान जानना चाह रहा है कि हमारे अस्तित्व का कारण क्या है, उसकी प्रकृति को जानना चाह रहा है। और योग भी तो यही कर रहा है, अपने आप को जानना, अपनी प्रकृति को जानना, अस्तित्व को जानना।
एक विज्ञान है जिसकी भौतिक जगत ने जानने को प्रयास कर रही है और जो <clears throat> योग है आध्यात्मिक जीवन ने जानने को प्रयास कर रही है।
हाँ हाँ हाँ, फिर भी दोनों जुड़े हुए हैं, क्योंकि विज्ञान हमें इतना मौका देता है कि अध्यात्म के रहस्यों को जाने।
और जो योग और अध्यात्म है वो हमारी इतनी चक्षु चक्षु खोल देता है कि हमें विज्ञान को एक नए तरीके से देखने का मौका देता है कि यह भी सही है।
हम्म हम्म।
दोनों में हालांकि कुछ डिफरेंसेस है, वो भी इसलिए क्योंकि तकनीकें अलग अलग हैं। विज्ञान की कुछ तकनीकें गलत हो गई हैं या हम यूँ कहें कि हम उन्हें गलत तरीके से यूज़ कर रहे हैं। अगर उसे सही तरीके से जो मौलिक विज्ञान है, अध्यात्म है और योग है, एक साथ चलने वाले लोग हैं, जिससे हम आगे चलकर हमारे ज्ञान को बढ़ाते ही हैं।
भगवान श्री कृष्ण ने योगी राज किया करे, योगेश्वर किया करे और माँ जगदम्बा है भी ने योग माया किया करे।
हम्म। हाँ हाँ।
तो योग माया, योगेश्वर और गीता के मायने भी योग के बारे में प्रारंभिक जानकारी गीता श्रीमद् भगवत गीता से मिले।
हाँ हाँ हाँ, बिल्कुल बिल्कुल।
बी के बाद में आप आवा तो जो पतंजलि को जो योग सूत्र है, पतंजलि सो गंगा पूर्णतः एक व्यवस्थित होकर के बहबा लाग गई।
हाँ।
तो पतंजलि के टाइम को कोई योग है, भगवान श्री कृष्ण का टाइम का कोई योग है और आज को जो कोई योग है, आम कहीं थोड़ा अंतर आयो।
ऐसा है, जो योग हमारे को श्री कृष्ण ने बताया, उन्होंने कहा स्थित प्रज्ञा। स्थित प्रज्ञा यानी सिर्फ स्थितियों को देखो, उनसे मोह माया से उनसे जुड़ो मत और उनके ऊपर एक्शंस मत दो। आप सिर्फ देखिए जो भी स्थिति और परिस्थिति चल रही है आपके आसपास, उसको तटस्थ होके देखिए। ये हमारे श्री कृष्ण भगवान ने कहा युग गीता के अंदर। आप ये मेरा है, ये तेरा है, ये उसका, ये तो मेरे चाचा, ये मेरे दादा है, नहीं, क्या सत्य है, क्या धर्म है, उसको जानकर और उसकी स्थिति के हिसाब से काम करना, ये हमें श्री कृष्ण योगेश्वर जी ने बताया, योगेश्वर श्री कृष्ण जी ने बताया। पातंजल, पातंजलि जी ने बताया हमको कि हमें कैसे, एक व्यक्ति को कैसे जीना है। आज कलयुग के अंदर आप देखिए चोरी, हिंसा, हिंसा वगैरह सब इतनी बढ़ गई है, मार काट, लड़ाई, एक दूसरे का छीना छपटी, भाई भाई का नहीं है, बहन बहन का नहीं है, माँ बाप एक दूसरे के नहीं है। उन्होंने इसके लिए योग के आठ सूत्र बनाए।
अच्छा।
हाँ, यम, नियम, आसन, प्राणायाम, प्रत्याहार, धारणा, ध्यान और समाधि।
हम्म।
यम उन्होंने बता दिए, उन्होंने सीधे आसन पे नहीं आए कि आपके, आपके सोसाइटी, आपके समाज के प्रति क्या दायित्व है। आप चोरी नहीं करें, आप हिंसा नहीं करें, दूसरे का सामान नहीं जबरदस्ती हटे, किसी की चीज़ों की चोरी नहीं करें, आप अपने आप में सम्मिलित संबल बना के रखें। ये हमारे सोसाइटी के प्रति रूल्स हैं। और उन्होंने फिर हमारे शरीर के लिए नियम बना दिए कि आपने आप को क्लीन रखिए, अपने चित्त को साफ रखिए, शुद्ध रखिए, मन तन को शुद्ध रखिए, अपने संतोष कीजिए, जो आप कमा रहे हैं उसमें संतोष कीजिए, दूसरे का हड़पने की कोशिश नहीं कीजिए।
तप यानी कठोर परिश्रम कीजिए और फल की चिंता मत कीजिए, परिश्रम करते रहो, रिजल्ट अपने आप आ जाएंगे। योगेश्वर भगवान श्री कृष्ण ने भी यही कहा है,
कर्मण्येवाधिकारस्ते मा फलेषु कदाचन।
ठीक है, आ गया, ये भी उसी के अंदर आ गया। तो कोई चीज़ें अलग अलग हैं। अब उसके बाद में स्वाध्याय, अच्छी किताबें पढ़िए, अच्छी चीज़ों की तरफ जाइए और भगवान का, क्योंकि भगवान आप किसी भी रूप में लेते हैं, एक शक्ति है, आप जो भी मानते हैं उसको ध्यान कीजिए, उसका उनका जाप कीजिए और कर्म करते चले जाइए। तो ये तो यम और नियम सिर्फ दो हो गए जिसने हमारे शरीर और मन को पहले से ही क्लीन करना चालू कर दिया, आपको शुद्ध करना चालू कर दिया।
आज का परिदृश्य में आपा देखा बहन जी तो ज्यादा देखा कि आसन ज्यादा चल रही है, फलाणु आसन करो, फलाणु आसन करो, फलाणु आसन करो, तो वो आसन है जो तो महत्वपूर्ण है। शायद yogik kriyaen भी आई है, तो आपको आज को विषय भी आई है ग्रामीण क्षेत्र और yogik kriyaen, तो आ yogik kriyaen कहीं है, आसनों को कहीं महत्व है, की प्रकार से बताओ आप।
हाँ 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 बिल्कुल। देखिए, वैसे तो योग एक है कि आसन जो चल रहे हैं, आसन शुरू से ही चल रहे हैं। आज अभी देखा जाए एक जानवर भी आसन कर रहा होता है, गौमुखासन हम बोलते हैं तो गौ की तरह मुख बना के आसन कर लिया हमने। हम पर्वत आसन बोलते हैं तो पर्वत की तरह, हम भुजंग आसन बोलते हैं तो सांप की तरह। इतने सारे आसन हैं। कपोत आसन यानी कि कबूतर की तरह, जैसे कबूतर करता है। हम अधोमुख श्वान आसन करते हैं यानी कुत्ता जिस तरह से स्ट्रेचिंग करता है। आप देखिए वो खाना खाने के बाद अपने दोनों पैरों को लेके और पूरा ऊपर पैरों को खींच देगा, तान देगा, हिप्स को ऊपर उठा लेगा। उसको पता है क्या करना है, मेरे शरीर का मैं जानकारी रख रहा हूँ। व्याघ्रासन, शेर, वो खाना किस तरह से अपना पचाता है। तो हर एक आसन जुड़ा हुआ जब जानवर को पता है और वो वही आसन चल रहे हैं, yogik kriyaen भी वही है। बस सजगता पूर्वक ध्यान से अपना ध्यान, जैसे आज मैं एक उंगली भी उठा रही हूँ, आज मैंने मेरी उंगली उठाई, तो ये मैं अगर ऐसे ही उठाती हूँ बिना जानकारी के, एक मैं श्वास के साथ कि मुझे ये उंगली उठानी है, तो मेरा मन, तन और श्वास तीनों इसके साथ जुड़ गए। इसकी वजह से क्या हुआ कि मैं अपने प्रति सजग हो गई और मैंने मेरे लिए बहुत कुछ करने लगी।
जी सजगता से उंगली उठानी हो तो क्या उठाओ बताओ एक बार।
देखिए, श्वास भरिए और धीरे से धीरे से ये रुका, यहाँ श्वास लिया और छोड़ दिया। अब हाथों को उठाइए, श्वास भरा और छोड़ दिया। अब आई खेती बाड़ी की बात, तो हम कर ही तो रहे हैं।
हम्म,
उठाया और
हम्म, हाँ, फावड़ो चलाणु है, कुल्हाड़ी चलानी है।
छोड़ दिया। हाँ, आज हम काम करते हैं, हम कहते हैं उत्कटासन कीजिए, स्क्वाट्स कीजिए, जिम की एक्सरसाइजेस में नाम लें, तो हम क्या करते हैं, औरतें तो रोज ही करती हैं, गोबर उठाती हैं, ले जाती हैं, रख के आती है, वापस आती है, गोबर उठाती है, वापस लाती है, ले जाती हैं।
हम्म, बिल्कुल।
योग ही कर रही हैं।
तो योग में और कसरत में कहीं समानता है या अंतर है?
योग और कसरत में अंतर है।
कहीं अंतर बताओ तुम।
हाँ हाँ बिल्कुल। जब हम योग करते हैं तो हम उसके साथ अपनी सजगता को जोड़ते हैं, श्वास को जोड़ते हैं। जबकि जब हम कसरत कर रहे होते हैं तो उसमें श्वास नहीं जुड़ी हुई होती। योग हमारे शरीर की फ्लेक्सिबिलिटी को बढ़ाता है। एंडोक्राइन ग्लैंड जो अंदर है, हमारे अंदर अंतःस्रावी ग्रंथियां हैं बहुत सारी, बहुत शरीर में बहुत बड़ा मैकेनिज्म है।
हम्म।
नारायण ने बहुत अच्छा हमारे शरीर को बनाया, अंदर से एक बहुत बड़ी मशीनरी।
ये बिल्कुल ब्रह्मांड को प्रतिकृति है शरीर।
हाँ, तो जब हम योग सजगता पूर्वक श्वास के साथ उसको करते हैं तो उसके अंदर जो चेंजेस आते हैं वो योग में होते हैं, क्योंकि हम उसके हिसाब से चलते हैं। जबकि कसरत के अंदर हमारा शरीर बलिष्ठ होता है, हम सौ किलो का सामान उठाते हैं, डंबल्स उठाते हैं, कसरत करते हैं, दंड बैठक करते हैं, लेकिन वो शरीर को बलिष्ठ बलिष्ठ बनाता है। मांसपेशियां इसमें कड़ी हो जाती हैं, जबकि योग के अंदर मांसपेशियां सॉफ्ट होने लगती हैं। शरीर के अंदर के अंगों पर दबाव पड़ने से योग हमारे पूरे शरीर के अंदर एक सकारात्मक चिकित्सीय क्रम को चालू कर देता है। कई बार हमें बहुत सारी बीमारियां हो जाती हैं,
शरीर ही शरीर को डॉक्टर बन जाए भी।
बन जाता है, हमको पता लगने लग जाता है ये मैं करूंगा तो मैं ऐसे ठीक हो जाऊंगा। आज एक सीधे से अपच की बात कीजिए, आज आप कसरत में कहो अपच के लिए क्या करोगे तुम, तो नहीं समझ में आएगा।
हम्म।
लेकिन आप पवन मुक्तासन कर लो, दोनों पैर घुटनों से मोड़ के ले ऐसे कर लो तो आप गैस निकल जाएगी आपकी और आप सही रहोगे, है ना। फेफड़ों, भाई क्या करना है आपको फेफड़ों के लिए? कुछ नहीं करना, अच्छे से श्वास भर के दोनों हाथ ऊपर उठाओ और छोड़ दो नीचे।
वो थोड़ा विस्तार से बताओ, क्योंकि अब देखो कोरोना काल के मायने सू बड़ी अगर दिक्कत आई तो फेफड़ा के ऊपर आई और आई ही कि ऑक्सीजन की जरूरत पड़ी, साहब फेफड़ा डैमेज होगा, अभी की मौत हुई, तो फेफड़ा मजबूत वो बहुत जरूरी है।
हाँ हाँ। हाँ। हाँ हाँ बिल्कुल
अब फेफड़ा मजबूत बगले कौन सा आसन करना चाहिए, क्या करना चाहिए, वह जरूर बताओ आप।
बिल्कुल बिल्कुल बिल्कुल। देखिए क्या है, सबसे पहली बात तो दो तीन ड्रॉबैक्स हो गए, हमारी गलत लाइफस्टाइल चालू हो चुकी है आज की तारीख में।
हम्म।
अंदर रहते कमरों में, एसी चला के रहते, कूलरों में रहते हैं, सुबह उठते ही नहीं है जल्दी। तो आज आप देखो बाहर जाने की तो व्यवस्था ही नहीं है। कोशिश कीजिए थोड़ा सुबह जल्दी उठें आराम से, थोड़ा सा सूर्य के देवता की
गाँव का माय शानदार ऑक्सीजन है, खेजड़े का पेड़ उबा है, बंद आराम से बढ़िया है।
वह आराम से उठे तो ऊ के बाद में थोड़ो सो काम है कि दो चार आसन है, जे यहाँ की भुजंगासन, और जे सांप की जे यहाँ पेट के बल लेट, दोनों हथेलियां सीना के पास रख लियो और फिर उप, अप, ऊपरी धड़ से उन्हें ऊपर उठा लियो, हाँ, और फिर उसके बाद में श्वास लेता छोड़ता रहो।
हाँ। अच्छा। हम्म। हम्म।
उसे काई छे फेफड़ा फैल जाओ छे, और जब फेफड़ा फैल गा तो अपने आप जो ऑक्सीजन आपने पूरा के अंदर वातावरण छे और तेजी से भीतर जावा लाग जावली और कार-, कार्बन डाइऑक्साइड टॉक्सिन्स बाहर आता जावला।
हम्म। हम्म। हम्म।
तो भुजंग आसन इतनो फायदेमंद है कि फेफड़ा मजबूत होता चले जाओ, चाहे रोज की रोज प्रैक्टिस करते जाओ, अभ्यास करते जाओ इसका, और उसके बाद में तो फेफड़ा बहुत मजबूत, हार्ट भी, हृदय भी सही हो जाओ लो।
हम्म।
और मस्तिष्क भी सही हो जाओ लो, है ना, खाली वही नहीं, सारी चीजें सही होती चली जाओ।
अच्छा। एक अब बात और निकल रही साहब, इम्यूनिटी बढ़िया होनी चाहिए आदमी की, रोग प्रतिरोधक क्षमता शानदार होनी चाहिए।
हाँ हाँ।
आप एक बहुत अच्छी बात बताई कि मैंने योग करवा तो शरीर ही शरीर को डॉक्टर बन जाए, तो आ इम्यूनिटी है एक तरीका से देखे जाए तो, तो इम्यूनिटी डेवलप करवा के लिए, रोग प्रतिरोधक क्षमता बढ़ावा के लिए कौन कौन सा आसन को आप सजेशन देशो और कतो कारगर है योग भी के माए?
हाँ। बिल्कुल बिल्कुल। हाँ बिल्कुल। ये बिल्कुल सही बात है। आप बहुत सारे आसन कर सकते हो जिससे कि आपकी इम्यूनिटी बढ़े। जैसे कि मैंने अभी आपको भुजंगासन का नाम लिया, उष्ट्रासन है ना, उसमें ऊंट की तरह बकायदा घुटनों के बल आके पीछे पैर को एंकल जॉइंट्स को पकड़ लेते हैं पीछे एडियो के ऊपर।
तो आप अपना हम खेलता ही हैं तुम्हें।
<laughs> बिल्कुल। तो पहले के खेलने के हिसाब से ही सारे, बस अब उनको नाम दे दिया गया एक शहरी वातावरण के हिसाब से, चीजें गांव की उठा के ही सभी।
संविधान बना दियो वो लाइफ स्टाइल को।
बिल्कुल बिल्कुल बिल्कुल। पर्वतासन है, है ना, पर्वत की तरह चले अपन, उसमें ताड़ासन है, खड़े होके दोनों हाथ ऊपर उठा लिए, एडी भी ऊपर उठा लिया और पूरे शरीर को तनाव दे दिया। तो एक अपने आप में एक अच्छा योग हो गया। इम्यूनिटी बूस्टअप होती है। इम्यूनिटी हमारी प्राणायाम से भी बूस्ट होती है। सजगता पूर्वक श्वास को लेना। अब इसको दो तीन चार तरीके हैं, जैसे नाम दिया जाता है कपालभाति, भस्त्रिका प्राणायाम, अनुलोम विलोम प्राणायाम।
हम्म।
ये हमारी श्वास को धीरे धीरे बढ़ाते हुए फ्रेश ऑक्सीजन भीतर अंदर लेकर जाते हैं और जितने भी कार्बन डाइऑक्साइड है और टॉक्सिन्स है वो बाहर निकल जाते हैं और उसकी वजह से हमारे शरीर की इम्यूनिटी बढ़ने लग जाती है, क्योंकि अंदर के जो सीक्रीशंस है, देखिए आजकल आदमी तनाव में जी रहा है, तो ये कॉर्टिसोल अंदर, अब थोड़ी सी एक बात करूंगी, सब समझ में नहीं आया, अंदर कुछ इस तरह एंजाइम्स होते हैं, कुछ स्राव होते हैं, है ना, वो तनाव पैदा कर देते हैं।
हम्म। हम्म।
जैसे ही हम योग के प्रति अपने ध्यान लगाते हैं, योग के प्रति तरफ चलने लग जाते हैं, तो हमारे अंदर दो तीन ऐसे स्राव होते हैं जिन्हें हम डोपामिन और सेरोटोनिन हार्मोन कहते हैं, खुशी वाले हार्मोन।
अच्छा।
उससे हम खुश हो जाते हैं, हमारा शरीर खुश होने लग जाता है। अब एक तरफ तो कहो कि मेहनत कर रहे हो और फिर भी खुश हो रहे हैं, लेकिन वो शरीर में से स्रावित होने लग जाते हैं क्योंकि उसको पता लगता है मेरे लिए तो कुछ किया है भगवान ने, ये शरीर दिया ईश्वर ने, और ईश्वर ने शरीर दिया है और शरीर को हम संभालने लग गए तो खुश होता है शरीर।
हम्म। बिल्कुल होता है।
शरीर खुश हुआ तो उसने हार्मोन्स रिलीज किए तो मन भी शांत हो गया, दिमाग भी शांत हो गया,
आत्मा से परमात्मा है, आत्मा राजी है तो परमात्मा राजी है।
परमात्मा राजी है। तो इसलिए ताड़ासन हुआ, अर्धकटी चक्रासन हुआ, भुजंगासन है, उष्ट्रासन है, अर्धमत्स्येंद्र आसन है, सर्वांग आसन है, लेट कर पैर ऊपर करना, पीठ के बल लेट कर पैर ऊपर करना, सेतु बंधासन है।
हाँ। हम्म।
ये सारे आसन बहुत फायदेमंद है हमारी इम्यूनिटी सिस्टम को स्ट्रॉन्ग करने के लिए।
कई आसन करता लोगों ने देखा शीर्षासन, नीचे माथो है ऊपर टांग है, तो वो कतो महत्वपूर्ण है, क्यों करियो जाए है, कहीं मतलब है वो?
बिल्कुल बिल्कुल। हाँ बिल्कुल बिल्कुल बिल्कुल। शीर्षासन वैसे भी आसनों का राजा ही कहलाता है, क्योंकि इसमें क्या होता है, वैसे तो हम आप देखिए पैर नीचे सिर ऊपर रहता है, हमारा जो रक्त संचरण है वो सिर से पैरों की तरफ ही जाता है।
और हम हमेशा यही होता रहता है। तो जब हम शीर्षासन करते हैं, सिर नीचे और पैर ऊपर, तो हमारा रक्त संचरण सिर की तरफ जाने लगता है। और जब सिर की तरफ रक्त संचरण जाने लगता है तो हमारे जो न्यूरॉन्स है, ब्रेन सेल्स हैं, उन पर ब्लड आराम से पहुंचने लगता है। और ब्लड के साथ क्या जाता है? ऑक्सीजन। ऑक्सीजन हर एक ब्रेन सेल तक पहुंचने लग जाती है, न्यूरॉन्स तक। तो धीरे धीरे आपका तनाव ख़त्म, आपकी स्ट्रेस लेवल ख़त्म हो गया। फिर आप देखिए धीरे धीरे और होगा तो चेहरा सुंदर होने लग जाएगा, क्योंकि रक्त संचरण तेज हो रहा है। रोज़ रोज़ करेंगे चेहरे पे चमक आने लगेगी। आपका कोर जो है, जिसे कहते हैं धारा पावर, जिसे कहते हैं जीवनी शक्ति, वाइटल एनर्जी, वाइटल फोर्स, वो तेज होने लग जाती है, क्योंकि हम बैलेंस कर रहे हैं हमारे को सिर के ऊपर।
हम्म। वाह।
तो बहुत बहुत अच्छा है। लेकिन शीर्षासन हर कोई नहीं कर सकता है ना। तो हम क्या करें? अब एक सिंपल सी बात है, मेरे से तो नहीं होता सर नीचे के, मैं तो गर्दन में दर्द है, कैसे करोगे?
हाँ।
कि भाई कैसे करूं मैं तो गर्दन, कुछ नहीं है, दीवार के सहारे दोनों पैर ऊपर करके पीठ के बल लेट के भी करोगे ना, और पैर ऊपर कर लोगे दीवार के सहारे, तो रक्त संचरण अपने आप उल्टा होने लग जाएगा।
बिल्कुल सही है।
आपको ज़्यादा तकलीफ देने की जरूरत नहीं, और ये सब कोई कर सकते हैं, क्योंकि दीवार के सहारे पैर है, नीचे सीधे की सीधे हैं।
हम्म।
फिर और थोड़ा आपको अच्छा लगने लग जाए तो अपने है ना कूल्हे भी ऊपर उठा लीजिए, हिप्स को भी ऊपर उठा लीजिए, तो सर्वांगासन हो गया दीवार के सहारे से।
हम्म। हम्म हम्म।
शीर्षासन जैसे एक राजा है, सर्वांगासन दूसरा उसी के बराबर समकूल है। और जब हम बिल्कुल दीवार से हटा के उसको हटा देते हैं पैरों को, और पैर ऊपर सिर नीचे ही है, तो सर्वांगासन भी सेम काम कर रहा है जो शीर्षासन कर रहा है।
यानी कि दोनों भाई भाई है, सर्वांगासन शीर्षासन है इसका।
बिल्कुल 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 भाई भाई है।
अच्छा, इन का कोई एक दो आसन ही बताओ उसको तो बैठे बैठे भी दर्शकों ने बताओ उसको ग्रामीण परिदृश्य के मायने जियां विशेष रूप से गृहिणी महिलाएं है, वह काम तो करे भी है लेकिन मन करना चाहिए, इयां कोई प्राणायाम है कुछ भी है बताओ देखने आप,
हाँ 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 बिल्कुल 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 मैं बताती हूँ। देखिए सब, हाँ हाँ बिल्कुल, अरे छोटी छोटी सूक्ष्म yogik kriyaen हैं।
या सहज के मायने बता सको जका। हम्म।
आसन तो बहुत बात की बात है। आज मैं फ्री बैठी हूँ, आराम से बैठी हूँ, क्या करूँ, तो उंगलियों को ही चलाऊँ, फिर धीरे धीरे मुट्ठियों को चलाऊं, खोलूं बंद करूं, फिर मैं हथेलियों को चलाऊं, फिर मैं कलाइयों को घुमाऊं।
हम्म।
ये छोटी छोटी हर एक जॉइंट्स की एक्सरसाइज हो गई है ना।
हम्म।
मैं मेरी कल, हाथों को चला रही हूँ, कोहनियों को, धीरे धीरे मैं मेरे कंधों को चला रही हूँ, श्वास भरती जाऊं।
हम्म।
अब आप देखिए भुजंगासन में हम क्या करते हैं, फेफड़े ही तो फैला रहे हैं, ये फैला दिए ना,
हम्म। हम्म। बिल्कुल सही है।
तो धीरे धीरे सारे काम।
वो जियां ते बता इसु भी फेफड़ा के ऊपर ही जा रही हो सारो।
बहुत बहुत बहुत।
हाँ हाँ। कई लोग देखा यहाँ बैठे बैठे यहाँ आपस के मायने नाखून भी भिड़ाता रहे, तो वो भी कोई योग है कहीं है यहाँ?
ये योग तो नहीं है, लेकिन हमारे यहाँ एक्यूप्रेशर पॉइंट्स होते हैं।
हम्म। अच्छा।
तो जब हम यूँ घर्षण करते हैं तो हमारे एक्यूप्रेशर पॉइंट्स वो दबते हैं, उसकी वजह से रक्त संचरण होता है।
अच्छा। परिस्थितियां हैं जिनके मायने एक आदमी मान लो बीमार हो जाए, कुछ भी कोई भी कारण कि जिसको योग भी स्थिति में नहीं कर सके, कौन कौन से कारण है जिनमें योग नहीं करना चाहिए आदमी ने?
बुखार हो गई तो बुखार में योग नहीं कर सकते हैं, क्योंकि आपका शरीर अपने आप को पहले से ही ठीक करने की कोशिश कर रहा है, तो उसमें आप बाहर से कोशिश मत कीजिए।
हम्म। हम्म। हम्म।
दूसरा, आप एकदम से कोई एक्यूट बीमारी हो गई, बहुत तेजी से जुकाम हो गई, अब आप उसमें प्राणायाम करने बैठ जाएंगे एकदम से, तो भी दिक्कत आ जाएगी, है ना।
हम्म। हम्म। सही है।
अभी कहते हैं हार्ट के लिए बहुत अच्छा है कोई आसन, लेकिन अभी हार्ट में कोई प्रॉब्लम हो गई, हार्ट अटैक आने के चांसेस हो गए, और अब मैं बैठ जाऊं कि ये हार्ट के लिए बहुत अच्छा है,
नहीं।
तो ये कुछ चीज़ें हैं जिसमें रोकना चाहिए। और लेडीज़ को मेंसेस के अंदर पीरियड्स आ रहे होते हैं तब भी योग नहीं करना चाहिए।
तो कहीं गर्भवती महिला भी आसन योग कर सके?
बिल्कुल कर सकती है। आज स्टार्टिंग के तीन महीने तो सिर्फ श्वास पे ध्यान दे और छोटी जो यौगिक सूक्ष्म क्रियाएं मैं बता रही हूँ धीरे धीरे वो करें।
हम्म। हम्म।
और फिर उसके बाद में चौथे महीने के बाद में वो कुछ आसन और बहुत अच्छे होते हैं जो उनको करने ही चाहिए। बहुत फायदेमंद है गर्भावस्था में योग करना, बहुत फायदेमंद है।
अच्छा, योग हर स्थिति में कर सका, कोई एक दो कारण है हम नहीं कर सका।
हाँ बिल्कुल बिल्कुल।
एक आज का ग्रामीण का युवा के लालसा बढ़ती जा रही है, पैसा के प्रति लालच एक लोभ बढ़तो जा रही है, क्योंकि जब वो शहर के माए आर देखे वह तगड़ी जीवन शैली, कहीं गजब की बिल्डिंग है, गाड़ियां हैं, कारा हैं, यहाँ अपने कन भी होना चाहिए, तो इस स्थिति लेकर कोई थोड़ा तनाव में आ जाए कई बार।
हम्म। हाँ। हम्म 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 हम्म।
पर शहर वाला जगह लोग है वे भी तनाव में लाते जगह यानी कि लाइफ स्टाइल जी तो वो तनाव कोई के कहीं वजह से है, कोई के कहीं वजह से वो जिया किया करे, कोई तन दुखी, कोई मन दुखी, कोई
हाँ बिल्कुल। अजय औरतें खाली घर में दो लोग लुगाया बात कर ले और उमे तनाव हो जाओ कि हमारे से या के दी।
जे पड़ोसी पड़ोसन आपका मोटियार हंस हंस बोल रही भी की चिंता होगी कि वो तो राजी राजी रह रही यार, अपनी ये किया है।
<laughs>
तो वो किया ना, कोई तन दुखी, कोई मन दुखी, कोई धन भी न रहे तो उदास, थोड़ा थोड़ा सब दुखी भाई सुखी राम का दास।
हाँ हाँ। हाँ।
तो ए तनाव की स्थिति का मायने कहीं करना चाहिए योग का तो कारगर है भी के मायने।
एक तो सबसे पहले
अब आर कोरोना में तो सब आर्थिक स्थिति लोगों की डामाडोल भी, तो भी लोग तनाव कमाएगा, भविष्य में कहीं उसी भविष्य की चिंता है, भगवान तो क्यों मत करे तू चिंता, भाई योगाचार्य भी ने फॉलो करना चाहिए।
हाँ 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 हाँ।
पर आज आपको योग क्रिया में कहीं के भी खबर है।
एक तो सबसे पहले अपनी सोच को सकारात्मक रखिए। समस्या है, समस्या है, समस्या है तो समस्या वहीं रहेगी। उल्टा आप अपने मस्तिष्क को आदेश देते हैं कि समस्या रखनी है।
हाँ।
एक आप सकारात्मक सोच रखें कि मुझे इस समस्या का समाधान निकालना है।
हम्म।
जब आप उस तरफ से सोचने लग जाएंगे तो आपका शरीर, मन और मस्तिष्क उसकी तरफ काम करने लग जाएगा और ये हंड्रेड परसेंट सत्य है कि आपका उस प्रॉब्लम का सॉल्यूशन निकलने लग जाएगा। ये तो सिंपल सी एक चीज़ है, लेकिन बहुत बड़ी चीज़ है, क्योंकि ये सोचना ही बहुत बड़ी बात है कि मैं ऐसा सोचूं। आदमी तो पहले कहता है सर में दर्द हो रहा है, सर में दर्द हो रहा है। अब मैं उसमें उसको कह रही हूँ, ये बोलिए सर दर्द ठीक हो रहा है, सर दर्द ठीक हो रहा है, हो तो वो रहा ही है ना।
आपको तो ठीक करना है, तो आप ठीक का निर्देश दीजिए अपने मस्तिष्क को, तो वो ठीक होने लग जाएगा।
सही बात है।
तो ये तो हुई एक बात कि सकारात्मक सोच रखनी है, समस्या जो भी है उसके लिए आप समाधान निकालने की कोशिश करें। दूसरे कुछ आसन हैं जो कि हमें इसमें मदद करते हैं, जैसे कि पश्चिमोत्तानासन है, उत्तानासन है, भुजंगासन उनमें से एक आता है, सर्वांगासन है। ये सारे आसन, पाद प्रसारित पश्चिमोत्तानासन है, ये सारे आसन जो ब्रेन की तरफ खून को लेके जाते हैं ना, मस्तिष्क को, बहुत फायदेमंद है तनाव को कम करने में। साथ ही प्राणायाम, क्योंकि प्राणायाम हमारी श्वास पर ध्यान को केंद्रित करने लग जाता है, और जब हम श्वास के साथ अपने आप को जोड़ने लग जाते हैं तो धीरे-धीरे करके स्थिति वही है, चाहे वो आसन हो प्राणायाम हो, हमारा ब्रेन उस हिसाब से काम करने लगता है।
बिल्कुल।
फिर आता है शवासन और ध्यान। ध्यान एक चीज पर, किसी जप पर हम अपने भीतर एक ध्यान की प्रक्रिया को चलाते हैं। और स्टार्टिंग में चाहे आप उसे जप ध्यान कह लें, यानी हम एक मंत्र पे ध्यान दे लें, लगातार उस मंत्र को बोलने लग जाएं, धीरे-धीरे उस मंत्र को छोड़ दिए, किसी दीजिए, किसी ऑब्जेक्ट पे ध्यान करने लीजिए। जैसे आप अपने, आपके जो भी इष्ट देवता है, आप कृष्ण भगवान है तो कृष्ण भगवान का रूप निहारिए, देखिए, करिए, तो आपका ध्यान कहाँ से हटेगा? आप जैसे आप नोट कीजिए, आपके सर दर्द हो रहा है, आप घर में बैठे बैठे सर पकड़ के बैठे हैं, अभी आपके पास कोई आ गया तो क्या आप उसके पास पे भी सर पकड़ के बैठते हैं? आप उससे बातें करने लग जाते हैं। पाँच से दस मिनट होते होते आप भूल चुके होते हैं कि आपके सर में दर्द हो रहा होता है।
बिल्कुल सही है।
क्यों? क्योंकि आपने अपनी उस परेशानी वाली स्थिति से अपने ध्यान को शिफ्ट कर दिया और दूसरी तरफ लगा दिया।
बिल्कुल सही।
ध्यान है। तो इसी तरह से ध्यान के विभिन्न तरीकों से, ये नहीं लोग कहते हैं अरे ध्यान, ओ श्वास पे ध्यान है, नहीं लग सकता, कई लोग नहीं होता। ध्यान तो दिमाग तो सो उस पे चल रहा है, कैसे कमाऊं, कैसे लाऊं, घर का कैसे चलाऊं, काम कैसे करूं।
हम्म हम्म हम्म।
चीज को सकारात्मक बनाइए कि अभी मैं अच्छा म्यूजिक सुनूं, मैं किसी मंत्र का जाप करूं, मुझे कोई चीज अच्छी लग रही है बागबानी तो मैं वो करूं।
यानी कि मन ने की बाहर योग करो, अरे योग करें सकारात्मकता अपना आप आ जैसी। फिर अब रश्मि जी एक समय की भी मर्यादा में है, आ, बहुत सी बातें रहेगी, खासा बातें करता योग ने किया और पर एक समय की मर्यादा में। तो भाई बहना आशा करा आज को कार्यक्रम आपने दाया हो सी और रश्मि जी आप चौपाल स्टूडियो में पधारा, ये वास्ता आपने घना घना रंग घणो घणो धन्यवाद।
बहुत बहुत धन्यवाद है।
और भाई बहना नयो विषय लेर फिर मिलस्या, जब तानी आपसे इजाजत, राम राम सा।
राम राम सर, राम राम सर।